कि अदर स्टेट वाले लगातार कमेंट करते हैं कि जब बिहार वाले हमारे यहाँ आते हैं तो हम क्यों नहीं जाएंगे, इस तरह की आवाज़ें उठने लगी है।
हाँ। जी।
तो 24 अगस्त को एग्जाम होना है तो पढ़ाई और लड़ाई दोनों चीज़ होना चाहिए। ये नहीं कि आप पढ़ाई को साइड हटा दीजिएगा, अचानक एग्जाम हो जाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट भी कहीं ना कहीं ना माइंड मेकअप कर ली है।
हम्म। मतलब क्या कहना है कि लड़ते हैं तो लड़िए लेकिन पढ़िए,
पढ़ाई में बिल्कुल भी कमी नहीं होनी चाहिए। कि सरकार भी इसमें कोई बीच का निर्णय लेके 10% आप अदर स्टेट के लिए दे दीजिए, 90% अपने स्टेट के लिए रखिए।
हम्म, और नब्बे परसेंट हम लोग को दे दें। हम्म। नमस्कार, मैं हूं अनुकूल तिवारी और आप live cities देख रहे हैं। हमारे साथ Navin Sir मौजूद हैं। कल सारे शिक्षक अभ्यर्थी लाठी खाए, पथराव भी हुआ, हर चीज हुआ। मतलब अब क्या होगा bpsc शिक्षक भर्ती में, बच्चे भाग लेंगे कि नहीं लेंगे?
भाग तो लिए ही और आगे भी भाग लेंगे।
हम्म।
और जिस उद्देश्य से ये शुरुआत किया गया था, कल का प्रोटेस्ट रखा गया था, और हमको लगता है कि ये पूरी तरीके से सफल रहा।
हम्म।
सफल इसलिए रहा कि जो उद्देश्य था कि सरकार तक अपनी बातों को पहुंचाना।
हम्म।
और आप देखें कि चाहे प्रिंट मीडिया हो, सोशल मीडिया हो, आ, हर जगह ये न्यूज़ फ्लैश हुआ
कि शिक्षक अभ्यर्थी उतरे हैं सड़क पर अपने हक के लिए,
हाँ, हक के लिए। और आप देखेंगे कि नेशनल न्यूज़ मीडिया में भी ये कवरेज प्राप्त हुआ, तो और ये पॉलिटिकल इशू भी बना। तो कहीं ना कहीं चूँकि आज संडे है, अब स्टूडेंट हमको लगता है कि अभ्यर्थी एक दो दिन वॉच करेंगे कि अगला सरकार, हाँ, कुछ एक्शन सरकार की तरफ से आती है कि नहीं।
कि एक्शन कुछ लेता है कि नहीं।
और हमको लगता है कि जिस तरीके से ये इशू रहा, तो गवर्नमेंट का तो इसमें 100% दोष है कि भाई शुरू से ही अपनी नीति को पूरा कायम रहना चाहिए।
तो सरकारी सरकार को दोष मानते हैं ना?
हाँ बिल्कुल, क्योंकि आप 15 दिन जब फॉर्म भरा दिए तब जाकर के इस तरीके से अचानक आप पीछे लौटते हैं, तो स्वाभाविक है कि स्टूडेंट में आक्रोश होगा।
हम्म।
और
लेकिन सबसे बड़ी बात है कि कल शिक्षक अभ्यर्थी फिर से मार खा गए।
हाँ, चूंकि पहले से था कि एकदम शांतिपूर्ण तरीके से ये अभियान किया जाएगा, और उसमें कुछ बाहरी तत्व भी शामिल हुए कि जो अलग तरीके से एक्शन मोड में आए, जिसके वजह से कुछ लाठियां भी खाना खाना पथराव भी हुआ।
जी। हम्म। हम्म। पथराव भी हो रहा।
और दूसरा कि नेतृत्व विहीन ये आंदोलन था, कोई खास नेता इसमें नहीं थे।
जो नेता थे वो सबसे पहले अरेस्ट हो गए।
हाँ, तो इस लेकर के भी आप देखे होंगे कि गांधी मैदान में तो डाक बंगला पर सब अलग अलग जगह ये हो रहा था, तो इस लेकर के ऐसे
तो नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव ध्यान देंगे इतने लाखों बच्चों पर या चुप रहेंगे?
नहीं, हमको तो लगता है कि निश्चित रूप से ध्यान देंगे जिस तरह का माहौल क्रिएट हुआ। और विपक्षी दल भी आप देखे होंगे कि गांधी मैदान से राजभवन मार्च का अपना डेट भी रखे हैं और हाँ, अभ्यर्थियों के साथ क्यों नहीं आएंगे।
जी। अब तो पप्पू यादव भी आ चुके हैं शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ।
ये तो एकदम ऐसा मुद्दा है कि अभ्यर्थी से जुड़ा हुआ, सबको लगता है कि बिल्कुल जायज मुद्दा है।
कितने लोग होंगे जो धक्का खा रहे हैं, ठोकर खा रहे हैं, कितने लोग होंगे लगभग कि बिहार, बिहार के हैं, एग्जाम देना चाहते हैं, लेकिन अब बाहर के लोग भी दे रहे हैं।
क्या चीज़ में ठोकर खा रहे हैं?
चार साल से लाठी खाए, अब ठोकर खा रहे हैं।
हमको लगता है कि हमको लगता लग, सब तो ठोकर ही खा रहे हैं। इसमें हुआ क्या है, अब 2012 में स्टेट हुआ, 2012 के बाद 19 में स्टेट हुआ, अब इस बीच में देखिए कि 12 साल 14 साल में कितनी बार शिक्षकों की बहाली हुई।
जी बिल्कुल।
आप बात तो करते हैं शिक्षा मंत्री जी की, यहाँ पर विज्ञान का टीचर, मैथ का टीचर, इस सब की बात, लेकिन आप रेगुलर वैकेंसी, आप रेगुलर कब आप एग्जाम लिए?
आपके हिसाब से बिहार में है ना साइंस के टीचर, मैथ्स के टीचर?
हंड्रेड परसेंट है और बिल्कुल योग्य है। आपके यहाँ से आईएएस में टॉपर आईएएस बनते हैं और कौन विभाग, बिहार का टीचर आप पूरा ऑल ओवर इंडिया में जाकर के जितने भी जगह कोचिंग है, इंस्टीट्यूशन है, बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन है, सभी जगह पढ़ाते हैं।
जी
आप कोटा में देखिए बिहार का टीचर भरा हुआ है, दिल्ली में टीचर भरा हुआ है, कहाँ नहीं, सारे बिहारी हैं।
सारे बिहारी हैं।
और दूसरा क्या कि आप शिक्षकों का आप देखिए ना कि कितना आप वेतन दे रहे हैं, क्यों हायर एजुकेशन वाले आपके यहाँ टिकेंगे, बहुत बातें हैं इसमें।
हम्म
तो हमको लगता है कि सरकार कहीं ना कहीं बीच का रास्ता अपनाने की कोशिश करेगी, क्योंकि अब क्या होता है कि अभी देखिएगा आप यूट्यूब पर कमेंट देखिएगा कि अदर स्टेट वाले लगातार कमेंट करते हैं कि जब बिहार वाले हमारे यहाँ आते हैं तो हम क्यों नहीं जाएंगे, इस तरह की आवाज़ें उठने लगी है।
हम्म हम्म जी हाँ जी
तो मेरा कहना है कि बिहार और उत्तर प्रदेश से ज़्यादा बच्चे तो कहीं नहीं एक दूसरे जगह जाते हैं, तो इसे लेकर के हमको लगता है कि सरकार भी इसमें कोई बीच का निर्णय लेकर दस परसेंट आप अदर स्टेट के लिए दे दीजिए, नब्बे परसेंट अपने स्टेट के लिए रखिए, क्योंकि जितना बेरोजगारी और जितना आ, मुश्किल में यहाँ के अभ्यर्थी हैं, हमको नहीं लगता है कि शायद दूसरे जगह के हैं।
हम्म और नब्बे परसेंट हम लोग को दे दें। हम्म मतलब कि आपका कहना है कि बिहार में सबसे ज्यादा बेरोजगारी अभी है ना, शिक्षकों को और शिक्षक अभ्यर्थी को बहुत जरूरी है।
हंड्रेड परसेंट है। आप पटना नहीं देखते हैं कि बेरोजगारी का ही आलम है कि आप गली चौराहा जहाँ निकालिए लगेगा स्टूडेंट को हटा हटा के आगे बढ़ना बढ़ना पड़ रहा है।
जी
यहाँ ना उद्योग इतने स्टूडेंट है ना,
हाँ इतने स्टूडेंट्स हैं, शिक्षक भी उतरने वाले हैं ग्यारह तारीख को।
शिक्षक की जरूरत के हिसाब से तो होता ही है और स्टूडेंट को हमेशा सपोर्ट मिला है। तो मेरा ये कहना है कि आप एक दो दिन वॉच कर लें सारे अभ्यर्थी को, आप देख लें क्या स्थिति है। लेकिन दूसरा एक चीज़ और हम कहना चाहेंगे, चूँकि जो BPSC का रुख है, जिस तरीके से 24 अगस्त को एग्जाम होना है, तो पढ़ाई और लड़ाई दोनों चीज़ होना चाहिए। ये नहीं कि आप पढ़ाई को साइड हटा दीजिएगा, अचानक एग्जाम हो जाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट भी कहीं ना कहीं अब माइंड मेकअप कर ली है।
हम्म मतलब क्या कहना है कि लड़ते हैं तो लड़िए लेकिन पढ़िए।
पढ़ाई में बिल्कुल भी कमी नहीं होनी चाहिए। आठ घंटा, दस घंटा, बारह घंटे का रूटीन आपको मेंटेन करना है।
और ये भी हो गया ना कि पढ़, ल, लड़ते रहिए, पढ़ाई करते रहिए, क्योंकि सरकार का कोई भरोसा नहीं है, हो सकता है कि कुछ ना एक्शन ले।
विश्वास तो लगातार सरकार खोई है ना, इसलिए किसी भी अभ्यर्थी से अभी आप बात कीजिएगा तो कोई सीधा मुंह बात नहीं करेगा, सही तरीके से जवाब नहीं देगा, सब सरकार के विरोध में ही बातें करेंगे।
हम्म हम्म
तो क्यों ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हुई है? बातें तो बहुत है, इसलिए कि सरकार को भी चाहिए कि इस अभ्यर्थी को बीच का रास्ता निकालते हुए, ये कोई विदेश के नहीं बच्चे हैं, आप ही के बच्चे हैं, तो इस पर उचित निर्णय होना ही चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से।
हम्म हम्म होना ही चाहिए। देखिए Navin Sir हमारे साथ मौजूद थे, लेकिन देखिए सबसे अच्छी बात ये कह दी कि देखिए सरकार का कोई भरोसा नहीं है, लड़िए, लड़ने के लिए मना नहीं है, लेकिन साथ में पढ़ते भी रहिए, क्योंकि शिक्षक बनना है आप सभी को। और आप भी जान रहे हैं कि कल लाठीचार्ज हुआ, शिक्षक अभ्यर्थी जितने भी हैं वो घायल भी हुए और आवाज़ बुलंद है।
सब जगह आवाज़ पहुंच गया सरकार के पास, जहां जहां पहुंचना चाहिए था वहां वहां पहुंच गया। लेकिन Navin Sir ने कह दिया है कि पहले बिहार के बारे में सोचिए, यहाँ पे बहुत बेरोजगारी है, उसके बाद बाहर के बारे में सोचिए, यहाँ नब्बे प्रतिशत दीजिए और बाहर दस प्रतिशत दीजिए। तो बस Live Cities के साथ बने, मैं चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।